आपके घर के ऊपर दबिश पड़ी, आपको भागना पड़ा, ऐसा भी कोई कंडीशन हुई कभी?
देखिए, मैं कभी भी दीवार कूद कर नहीं भागा।
सीधे भागे।
अभी रंजीत बहादुर की ताकत को जिले में कोई जानता नहीं है। रंजीत बहादुर जनाधार वाले नेता हैं। आज की तारीख में इधर से उधर करने में मुझको दो मिनट लगते हैं। राजनीतिक स्तर पर जनता का समर्थन है हमारे पास।
लेकिन फिर लेकिन फिर आप क्यों इलेक्शन नहीं जीत पाए? अगर आप एक से दो मिनट में सब कुछ कर
मैं मैं इलेक्शन अपने से आ रहा हूँ, मैं समाजवादी से नहीं आ रहा हूँ। मैं बता रहा हूँ कि बीजेपी के लोगों ने मेरे मेरे खिलाफ प्रचार किया था। प्रियंका गुट नहीं चाहता था, उपेंद्र गुट चाहता था।
तो जब इतनी दिक्कत थी कि आपको लग रहा था कि ये सारी चीज़ें हो रही तो आप प्रियंका जी के पास जाते, एक बार बैठ के बात कर लेते कि भाई देखिए जो चीज़ें गड़बड़ हो रही हैं उनको आप ख़त्म करते हैं।
हम्म। देखिए, भिक्षा दान नहीं लेता हूँ।
तो इसीलिए आपने प्रियंका को उल्टा सीधा बोलना शुरू
नहीं नहीं, उल्टा सीधा मैंने एक शब्द नहीं बोला। एक शब्द आप लाइए, एक शब्द लाइए जब मैंने प्रियंका को कोई बात कही हो। मैं यहाँ पर दूसरे गुट से हारा हूँ जो प्रियंका के करीब था, और मुझे नाम लेने में कोई संकोच नहीं। यही संतोष सिंह, यही पंकी गुप्ता।
एक समय जब प्रियंका रावत इलेक्शन जीतती हैं तो आप उनको बहन बना लेते हैं। उसके बाद में जब उपेंद्र रावत इलेक्शन सांसदी का जीतते हैं बाराबंकी से तो आप उनको भाई बना लेते हैं। आजकल सुनने में आ रहा है कि तनुज पुनिया को अपना बेटा बनाकर घूम रहे हैं, तो इसमें कितनी सच्चाई है?
नहीं नहीं नहीं, देखिए, और रह गई तनुज पुनिया की बात, तो तनुज पुनिया आप ये बताइए,
तो आप जब रैली करते थे तो आप जाते थे, वो कहते थे कि मुझे मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए।
बिल्कुल चलना ही चाहिए था, जब एक बार नहीं दिए तो दोबारा क्यों मांग लें?
वही मतलब दिमाग के अंदर वही चीज़ें चल रही थी।
वो वो पुरानी चल रही थी कि जब नहीं दिए तो काहे मांगे तुम?
लेकिन जब इस बार बीजेपी से टिकट करने वाला था तो आप मुसलमानों के पास जाते थे।
पहला चुनाव जब मैं लड़ा था तो सब कहते हैं कि आपने खूब बिरयानी बांटी,
हाँ, बिरयानी तो आपने बंटवाई थी।
खूब बांटी, तब तो मैंने मुस्लिम को गाली नहीं दी। वो मुसलमान मुझको अपने इलाके से हरा करके हफीज भारती को चुनाव जिता देते हैं, और उसके बाद मैं क्या कहूँगा? बेनी प्रसाद वर्मा मुझको नहीं चाहते थे कि मैं चुनाव जीतूं, वो भी ड्यू टू संग्राम सिंह। जिला पंचायत में मैंने संग्राम सिंह की मदद की, मैं, मैंने इनकी गुंडागर्दी नहीं चलने दी।
लोग उनको विकास पुरुष कहते हैं, आप गुंडा कहते
मैं राजनीतिक गुंडा कह रहा हूँ ना, तो हमें भी जब आदमियों की जरूरत पड़ी तो फिर मैंने मुझको बुलाना पड़ गया।
तब आदमी बुला के लोगों के ऊपर अटैक कराते थे,
अच्छा, तो क्या <laughs> मैं तो लाला हूँ, <laughs> मैं क्या मारता किसी को?
इसीलिए आप कभी फंसे नहीं, दूसरे के कंधे के ऊपर बंदूक रख के चलाते रहे।
पुलिस हमारा एनकाउंटर करना चाहती थी।
क्या दिमाग में चलता था कि लगता था कि अभी एक घंटे में जो है पुलिस काउंटर कर देगी, तो फिर आपके दिमाग में उस समय क्या चलता था?
नहीं, हाथ पैर की तो मारपीट उनसे होने का कोई सवाल ही नहीं उठता था, औचित्य ही नहीं था कि जो आदमी छः सात आठ बंदूक गन लेकर के चलता हो उसे हाथ की मारपीट क्या
तो बंदूक से हुई?
बंदूक से ना होती तो मरते कैसे?
सतीश पांडे से क्यों दुश्मनी आपकी हो गई?
अरे कहाँ दुश्मनी हो गई, एक मामूली गवाह था,
तो आपने हमले कराए या आरोप लगते रहे आपके ऊपर कई बार? तो खुलेआम कहते हैं कि जो हम्म
वो नहीं मान रहा था, अब इत्तेफाकन है, नहीं मरा, बात अलग है।
हमले आपने करवाए थे।
क्यों नहीं कराएंगे?
कभी ऐसे मार भी पड़ी कि दूसरे को ही मारते थे?
नहीं, खैर भगवान की दया से एक चीज़ ये थी कि हमारे शरीर में चुस्ती फुर्ती बहुत थी और मैं ग्रामीण अंचल का था तो हाथ पैर का भी मजबूत था।
आपके बहुत अच्छे संबंध रहे संग्राम सिंह वर्मा जी से। उसके बाद में क्या होता है कि अभी जो इलेक्शन हुआ है उसमें उन्हीं का छोटा भाई आता है, आपके खिलाफ इलेक्शन लड़ता है।
जब वो अपने भाई के नहीं हुए <laughs> तो हम तो दूर। आज जो कुछ आप देख रहे हो किसका बनाया, आज सुरेंद्र का बनाया हो, क्या क्या दिखाई पड़ रहा है आपको? एक चीज़ बताइए, एक काम बता दीजिए, तो मैं काम से नहीं आ रहा।
कहीं आपको लगता तो नहीं कि बहुत सारे पाप आपने किए हों और लास्ट में आपने सोचा कि एक मंदिर खोल लेते हैं, बाबा बन जाते तो वो सारे पाप धुल जाएंगे आपके?
देखिए, मैंने आपसे पहले ही कहा कि वो पाप नहीं है।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुज धीमान। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं इनका नाम है Ranjeet Bahadur Srivastava और इस नाम से ना पूरा बाराबंकी चिर परिचित होगा। पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं बाराबंकी नगर पालिका के। तो आज इनसे हमारे सवाल जवाब होंगे और ये video देखकर आपको बहुत ही ज़्यादा आनंद आने वाला है। तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आपने हमारे लिए समय निकाला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद आपको, आपके चैनल को।
सर आप ये बताइए कि आपका जन्म कहाँ पर हुआ? आप मतलब आपका जो कार्य रहा पूरा लगभग बाराबंकी के अंदर रहा, लेकिन आपका जो जन्म था, प्रारंभिक जीवन था, जहाँ पर पढ़े लिखे आप, वो कौन सा जिला था या फिर कौन सा बाराबंकी की जगह थी?
देखिए, मैं मूल रूप से रहने वाला जिला सीतापुर का हूँ, ग्राम गौरिया है। पिताजी हमारे लेखपाल थे और उनकी लखनऊ की पोस्टिंग थी। गांव भी हमें अभी तक याद है, वो रसूलपुर सर्किल हुआ करती थी, जो मलिहाबाद की तहसील थी। मेरा जन्म भी मलिहाबाद के हॉस्पिटल में ही हुआ और चूँकि पोस्टिंग वहीं रहती थी उनकी घूम फिर करके, तो मेरी शिक्षा भी जो कुछ भी हुई है वो सब लखनऊ में ही हुई। एक एट्थ क्लास मैंने उनके रिटायरमेंट के बाद हमने अपने सीतापुर से पास किया और उसके बाद फिर मैं वापस लखनऊ ही आ गया। तो शिक्षा हमारी सारी लखनऊ।
मतलब बहुत कम समय आपका उस गांव में बीता जहां पर आपका जन्म हुआ।
एक साल।
एक साल आप वहां पर रहे। माता पिता में सबसे ज़्यादा लगाव किससे था आपको?
देखिए, माता से लगाव तो पुत्र का स्वाभाविक तौर पर ज़्यादा होता है और पिता को इतनी छुट्टी भी नहीं होती, वो अपने कामों में व्यस्त रहते हैं, तो लगाव तो होते ही होता है, लेकिन माता से ज़्यादा होता है।
लखनऊ में आप लखनऊ यूनिवर्सिटी में थे तो आपने छात्र राजनीति की थी वहाँ पर?
हाँ, प्रतिष्ठित छात्र नेता रहा हूँ।
क्या प्रतिष्ठा आपकी रही है, कुछ बताइए थोड़ा।
देखिए, प्रतिष्ठा हमारी ये रही कि पहली बात तो मैं कई बड़े आंदोलनों में, सबसे पहली गिरफ्तारी 18 मार्च 1974 और आंदोलन का नाम था बिरला आंदोलन। अब आप कहेंगे बिरला आंदोलन क्या होता है? तो बिरला जी यहाँ से राज्यसभा का चुनाव लड़ रहे थे। छात्रों ने इनका विरोध किया। उस समय राजनारायण जी और एक और नेता थे, वो चुनाव लड़ रहे थे। तो चूंकि ये पूंजीपति थे इसलिए हम लोगों ने इनका विरोध किया और विरोध करने के बाद इनके विरुद्ध जो प्रदर्शन हुआ उसमें मेरी अन्य छात्र नेताओं के साथ में गिरफ्तारी हुई। उस समय मैं बीए पार्ट वन का छात्र था। फिर आगे चल कर के एक दो बार और गिरफ्तारियां हुई छात्र आंदोलनों में। फिर जेपी मूवमेंट शुरू हो गया और जेपी मूवमेंट में मेरी सक्रिय भागीदारी रही। मैं मीसा में भी रहा हूँ, लेकिन मैंने पेंशन नहीं ली। सक्रिय भागीदारी रही और हमें गर्व है इस बात पर कि उस समय छात्र युवा संघर्ष समिति दो बनी थी, एक दलगत पार्टीगत थी, एक निर्दलीय थी। तो निर्दलीय में बाबू सी वी सिंह इसके अध्यक्ष थे और मुझे महामंत्री होने का गौरव हासिल हुआ था। मैं प्रदेश का महामंत्री था छात्र युवा संघर्ष समिति का।
चुनाव लड़े कभी आप?
मैं चुनाव चुनाव में पर्चा दाखिल किया था, लेकिन चूंकि हमारे संगठन से अध्यक्ष और महामंत्री दो लड़ाए जा रहे थे, तो महेंद्र प्रताप सिंह का अध्यक्ष में था जब अतुल रंजान चुनाव जीते थे। तो ये हुआ कि हमारा समय, हमारा एल एल बी सेकेंड ईयर था, तो ये हुआ कि आप अगला अध्यक्ष ही लड़ लीजिएगा, वरना चुनाव कमज़ोर पड़ जाएगा अध्यक्ष का। तो मैं महामंत्री से विड्रा करा दिया गया था, हमने कर भी लिया था, लेकिन वो नौबत नहीं आई आगे। नौबत इसलिए नहीं आई कि अठहत्तर में चुनाव के पहले ही हमारा लखनऊ विश्वविद्यालय से एक्सपल्सन कर दिया गया, बाइज्जत निकाल दिए गए।
छात्र जीवन जब होता है, नया नया खून रहता है, लड़ाई झगड़े भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो कभी मारपीट हुई लखनऊ यूनिवर्सिटी में?
देखिए, ऐसा है कि छात्र अगर दबंग नहीं है और वो भी लखनऊ विश्वविद्यालय का, तो, तो वो टीपे खाएगा, राजनीति क्या करेगा।
मारपीट हुई?
हाँ, हो जाती थी, हो जाती थी। और मैं इत्तिफाकन थोड़ा करेजियस था।
मारपीट करने में आगे रहते थे सबसे।
नेता उसका भी था, नेता इसका भी था, अपने दल का भी नेता था, मारपीट के दल का भी नेता था।
हम्म। कभी ऐसे मार भी पड़ी कि दूसरे को ही मारते थे?
नहीं, खैर भगवान की दया से एक चीज़ ये थी कि हमारे शरीर में चुस्ती फुर्ती बहुत थी और मैं ग्रामीण अंचल का था तो हाथ पैर का भी मजबूत था, और भय नाम की चीज़ न तब थी ना भय। तो लिहाजा मैं एक सेना में होता है, हर चीज़ में होता है एक फर्स्ट अटैकर, तो मैं फर्स्ट अटैकर था, मैं पहले ही मार लेता था।
अच्छा, अल्फा मेल।
तो जब पहले मार
मार के निकल जाते थे जो बाद वाले होते थे उनको।
मार के भगा देता था, मार के भागता थोड़ी था।
जी। तो छात्र जीवन आपका अच्छा रहा? पढ़ाई आपने क्या वहाँ पर पूरी की?
हमने बीए किया। देखिए, मैं तिहत्तर चौहत्तर के सेशन में गया और मैंने आपको बताया कि अठहत्तर में एलएलबी सेकेंड ईयर की परीक्षा मैंने दी और दी क्या चल रही थी, और उसी समय मेरा एक्सपल्सन हो गया। मैंने तो एलएलबी बाद में की है डीएवी कॉलेज से जा कर के। तो हमने एलएलबी भी लखनऊ विश्वविद्यालय से पूरी नहीं की, हम तो केवल चार साल रहे, निकाल दिए गए यूनिवर्सिटी से, एक्सपल्सन हो गया था।
परेशान कर दिया आपने सारे जो है प्रशासन को।
परेशान क्या कर दिया था। देखिए, छात्र राजनीति एक अब की राजनीति उस समय की राजनीति में थोड़ा सा अंतर था। हम लोग छात्र हितों के लिए वास्तव में लड़ते थे, सच्चाई में लड़ते थे। बच्चों के एडमिशन कराने से लेकर के लड़कों के, उनकी फीस माफ़ी से लेकर उनको हॉस्टल दिलाने से लेकर के, उनकी कापी किताबों की लाइब्रेरी कार्ड बनवाने से लेकर के, और क्लास में अगर टीचर नहीं जाता था तो उसको बाध्य करने से लेकर के, वाइस चांसलर वगैरह की कोई जाति होती थी तो उससे निपटने से लेकर के, डीन प्रॉक्टर से भी अगर कोई बात पड़ जाती थी तो उससे लड़ने को लेकर के, हॉस्टल में छात्रों की मेस आदि की सुविधा मुहैया कराने को लेकर के, रंग रोगन नहीं हुआ है अगर मत फर्नीचर अच्छा नहीं है तो बस डिपार्टमेंट में जा कर के उनकी व्यवस्था कराने को लेकर के, ये सारी जिम्मेदारियां जो छात्र नेता की होती हैं वो हम लोग निभाते थे। तो जाहिर सी बात है कि इनमें कहीं ना कहीं टकराव हो जाता था। तो हम लोगों का वीसी से भी टकराव होता था, हम लोगों का प्रैक्टर से भी होता था, हम लोगों का डीन से भी हो जाता था, और हम लोगों को प्रोवोस्ट से भी हो जाता था छात्रावास के। भाई लड़के को कमरा आप नहीं दे रहे हो गरीब आदमी को, या कोई ज़्यादा दिन से रह रहा है तो उसको आप रखे हुए हो, नए को नहीं दे रहे हो, तो जाहिर सी बात है झगड़ा हो जाएगा हमारा।
जी, मतलब दूसरों का भला करते करते अपने पैरों पे कुल्हाड़ी आपने मार ली थी।
नहीं, कुल्हाड़ी क्यों मार ली?
क्यों आपको जब क्लास से निकाल दिया गया, आपको एलएलबी नहीं पूरे करने दिया गया?
नहीं नहीं, देखिए देखिए हमको, मैं पहले से बता दूं, मैं बचपन से जिस चीज़ पर मैंने ज़्यादा जोर दिया, हमारी पढ़ाई में शुरू से ज़्यादा रुचि नहीं थी। हाई स्कूल में थर्ड डिवीज़न, इंटरमीडिएट बामुश्किल सेकंड डिवीज़न, 225 पे सेकंड डिवीज़न आती थी, 226 मिले, एक कम हो जाता तो थर्ड डिवीज़न वो भी हो जाती। तो हमारी पढ़ाई में बहुत ज़्यादा रुचि नहीं थी, लेकिन मैं मेधावी था। मैंने इंटरमीडिएट नकल करके नहीं पास किया, पढ़ के किया, लेकिन चार छः घंटे की पढ़ाई भी हमारे लिए बहुत हो जाती थी। तो पढ़ाई की पढ़ाई की, लेकिन इससे ज़्यादा दोस्ती की मैंने। हमारा दोस्त बनाने में ज़्यादा ध्यान रहता था और घूमना फिरना ये शौक था हमारा।
बाराबंकी कैसे आना हुआ? आप सीतापुर से लखनऊ, लखनऊ से फिर बाराबंकी कैसे आपका ये पूरा क्षेत्र बना?
देखिए, जब मेरा एक्सपल्सन हो गया तो मैं एक मशहूर ट्रेड यूनियन लीडर रहा हूँ। बीच का जो लोग बाराबंकी के लोग नहीं जानते हैं, वो आपके ने बड़ा अच्छा सवाल पूछा, मैं आपको बताना चाहता हूँ। माध्यमिक शिक्षक संघ के आंदोलन का समर्थन मैंने किया। मैंने भूमि विकास बैंक का संयुक्त संघर्ष समिति का संयोजक में रहा। लखनऊ इंडस्ट्रियल एरिया में कॉटन मिल में मेरी यूनियन रही, एग्रो की यूनियन का अध्यक्ष मैं रहा, इनकार्डियोराइट का अध्यक्ष मैं रहा। तमाम यूनियन, अपट्रान, यहाँ तक कि स्कूटर इंडिया में भी मेरी यूनियन बन गई थी। तो मैं ट्रेड यूनियन में भी रहा और ट्रेड यूनियन में काम करते हुए आप बहुत उग्र नेता था। और उग्र नेता इसलिए था कि हमने तमाम मजदूरों की मांगें मनवाई, जिसमें सबसे बड़ी उपलब्धि हमारी ये थी कि यूपी एग्रो को निगम था, इसको राज्य कर्मचारियों का दर्जा, मेरा तेरह दिन का आमरण अनशन है यूपी एग्रो के गेट पर। तो यूपी एग्रो के गेट पर मैंने तेरह दिन का आमरण अनशन किया। बाबू बनारसी दास जी मुख्यमंत्री थे, उस समय मैंने इनको ये लाभ दिलाया था और एक इस्टेब्लिश मैं ट्रेड यूनियन लीडर रहा। लेकिन बस ये था कि एक चीज़ जो मेरे साथ में थी, मैं अपने काम के लिए, हम राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद के भी ज्वाइंट सेक्रेटरी रहे यूपी के, बाबू बीएन सिंह जी अध्यक्ष हुआ करते थे उस समय। तो मैं अपनी ईमानदारी के लिए बड़ा मशहूर था। मैं किसी मिल ओनर से पैसे वैसे नहीं लेता था, न बार्गेनिंग करता था।
आज भी ईमानदार हैं।
ईमानदार तो मुझे लोग कहते हैं और ये मैं नहीं, मैं नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ।
आप बताइए लोगों के कहने
एक एक ही बात से मेर, मेरा आकलन आप कर लीजिएगा। जब मैं, मैं यहाँ पर पहला चुनाव लड़ा था, मैं यहाँ पर पहला चुनाव लड़ा था तो एक चीज़ मेरे लिए चर्चा में आई थी कि लाला ने दुनिया में चाहे जो कुछ किया हो, बाराबंकी में कुछ नहीं किया। अब चाहे जो कुछ में ये है, मेरे ऊपर इतनी बड़ी क्रिमिनल हिस्ट्री जो आप अभी आगे पूछेंगे तो उसको मैं पहले ही बता देता हूँ। इतनी बड़ी नहीं नहीं सुन लीजिए, मैं अब ये बात अधूरी रह जाएगी।
नहीं दादा, एक एक स्टेप करके चलते हैं। आप पहले बताइए बाराबंकी कैसे? जी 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 बताइए।
इतनी बड़ी क्रिमिनल हिस्ट्री में मेरे ऊपर वसूली का, डकैती का, राहजनी का, चोरी का, किसी को धमकाने, धमका करके पैसा लेने का, मेरे ऊपर एक भी आरोप नहीं लगा और मेरे ऊपर एक भी मुकदमा नहीं आया। अब इससे बड़ा सबूत क्या दे सकता हूँ? जनता ने भी कहा कि इन्होंने यहाँ कुछ नहीं,
बाहर किया आपने?
बाहर किया होता तो बाहर मुकदमा होता।
तो फिर जनता क्यों कहती यहाँ इन्होंने नहीं किया, बाहर किया?
अरे भाई देखिए, जानकारी तो आदमी को अपने घर की होगी ना, बाहर की थोड़ी होगी। अब अगर आप लखनऊ वालों से कहिएगा तो लखनऊ वाले कहेंगे यहाँ भी कुछ नहीं किया। तो ये तो भाई आदमी अपने घर की बात बताएगा ना कि दूसरे घर की बता देगा। दूसरे घर में जाइए वो भी यही बता देगा। और सबसे बड़ी चीज़ होती है पुलिस रिकॉर्ड। तो जब मेरा कहीं पर पुलिस रिकॉर्ड, अगर मैंने कुछ किया होता तो लोगों के नाम पुलिस रिकॉर्ड में आते, मेरा नाम तो पुलिस रिकॉर्ड में नहीं आया। तो फिर कैसे कहा जा सकता है कि मैं ईमानदार नहीं था? और इसी ईमानदारी की वजह से मेरी छवि बनी हुई थी। मैंने मजदूर मुक्त सेना बनाई, मजदूर मुक्त सेना उस समय पर बनाई और 1980 का एलएलजे हाई कोर्ट का एक जजमेंट है, वो मेरा सबूत है, आप कभी मंगा के पढ़ लीजिएगा। मेरे ऊपर आरोप जो एनएसए लगा था, तब एनएसओ था, ऑर्डिनेंस आया था, तो जो एनएसओ लगा था उसमें चार्ज मालूम है क्या मेरे ऊपर लगा था? Ranjeet Bahadur Srivastava industrial area Talkatora के मजदूरों को खूनी क्रांति के लिए भड़का रहे हैं, ब्लडी रिवोल्यूशन के लिए। ये मेरी क्रांतिकारिता का सबूत है। ब्लडी रिवोल्यूशन के लिए भड़काने नक्सलाइट्स के ऊपर आरोप लगते थे, वो आरोप रंजीत बहादुर के ऊपर लगा और मेरी सेना बैन की गई थी, मेरी मजदूर मुक्त सेना बैन की गई थी। सचिवालय में गजट है इसका, प्रतिबंध लग गया था। और मैं अमृत विचार पत्रिका से लेके काला बाजार पत्रिका थी वहाँ कलकत्ता की, और इंडिया टुडे से लेके कोई हिंदुस्तान की ऐसी पत्र पत्रिका नहीं थी जिसमें मैं नहीं छपता था प्रमुखता से।
तो बाराबंकी फिर कैसे आना हुआ?
जीविका बहुत बड़ी चीज़ होती है। आ, मेरी शादी तय थी,
लव मैरिज थी कि मतलब अरेंज मैरिज?
वही मान लीजिए जब तय थी का मतलब वही आया। अब वो, लेकिन अब यह है कि आज आज का लब नहीं था, हमारी सजाती है, तो शादी हमारी होनी थी और मैं बेरोजगार था। माता पिताजी थे लेकिन रिटायर हो चुके थे, पिताजी रिटायर हो चुके थे, जाहिर सी बात मेरा खर्चा नहीं उठा सकते थे और लेखपाल की कोई पेंशन भी नहीं थी। तो अब भाइयों के सहारे तो मैं शादी करके नहीं ले आता। तो जब रोजी की समस्या आई तो मैं यहाँ ठेकेदारी करने के लिए आया। थोड़े बहुत पैसे घर से मिले, थोड़े बहुत एक पार्टनर लेकर के मैं साथ में आया। तो यहाँ पर मैंने ठेकेदारी शुरू की और ठेकेदारी करने के बाद मैंने पैसा भी पैदा किया और हमने अपनी शादी भी की।
पत्नी से आपका कैसे जो है संबंध रहे?
एक ही है, पहले जो थी वही आज भी है। तो ज़ाहिर सी बात है कि बयालीस तैंतालीस साल पत्नी अगर एक ही रह रही है तो संबंध तो अच्छे होंगे ही होंगे।
नहीं, जैसे कहते हैं ना कि हर एक आदमी की सक्सेस के पीछे एक औरत का हाथ होता है, तो वो हाथ है?
अब ये मैं अपनी पत्नी की ये तारीफ़ करूँ कि बहुत भक्त हैं और घर को बाहर अगर मैंने संभाला तो घर को पत्नी ने संभाला, तो एक दूसरे के पूरक तो रहते ही रहते हैं।
पहला मुकदमा तो आपने बता दिया कि दर्ज हुआ तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में जब आप छात्र नेता थे तभी दर्ज हो गया था आपका। बाराबंकी जब आए तो आप जो है चंद्रपाल द्विवेदी से क्या आपका जो टकराव था?
तो यही ठेकेदारी। देखिए, वो सजा याफ्ता क्रिमिनल थे और मैं कंडक्टर था। हमारे डेढ़ साल के बाद, शादी के बाद, शादी के एक साल डेढ़ साल के बाद उन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया। अपना नहीं कराया, अपने किसी मातहत का कराया, उनका तो हो ही नहीं सकता था। तो उन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया और इंटरफेयर करना चालू कर दिया। अब इंटरफेयर ठेकेदारी का एक ही होता है, टेंडर को ज़बरदस्ती कैप्चर कर लेना। तो वो कैप्चर करना चाहते थे और उनका कर लिया।
कभी टकराव हुआ, मारपीट हुई?
नहीं, हाथ पैर की तो मारपीट उनसे होने का कोई सवाल ही नहीं उठता था, औचित्य ही नहीं था कि जो आदमी छः सात आठ बंदूक गन लेकर के चलता हो उसे हाथ की मारपीट क्या हो।
तो बंदूक से हुई?
बंदूक से ना होती तो मरते कैसे? बंदूक है सुई,
तो आपने मरवाया क्या?
क्यों नहीं मरवाएंगे? हम मर जाते।
चंद्रपाल द्विवेदी को आपने मरवाया?
अब तो मुकदमा ख़त्म हो चुका है, हमारे ऊपर आरोप तो नहीं लगा, लेकिन कहते तो लोग यही कि हमने मरवाया और हमारा नाम भी आया।
आप क्या कहते हैं?
अरे अब हम कह भी देंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है
तो क्या मेन वजह क्या रही टकराव की? जैसे कि
भाई। देखिए, मेन वजह यही रही।
चंद्रपाल द्विवेदी से जब आपका टकराव चल रहा था तो तो ओम प्रकाश गुप्ता जी ने आपको सपोर्ट किया?
नहीं, ओम प्रकाश गुप्ता का सपोर्ट ये हुआ, देखिए दुश्मन का दुश्मन दोस्त हो जाता है। हमें ये मालूम था कि ओम प्रकाश गुप्ता चंद्रपाल द्विवेदी के दुश्मन हैं, ओम प्रकाश गुप्ता इनका कुछ ज़्यादा बिगाड़ नहीं पा रहे हैं, तो मैं ओम प्रकाश गुप्ता से मिला। ओम प्रकाश गुप्ता से मिला, उनको एक आश्रय मिल गया और हमारे जैसा नौजवान जोशीला खून मिल गया।
अच्छा चलिए, ये सारी चीज़ें हुई, फिर आपकी ठेकेदारी अच्छे से चलने लगी। फिर सतीश पांडे से क्यों दुश्मनी आपकी हो गई?
अरे कहाँ दुश्मनी हो गई, एक मामूली गवाह था,
तो आपने हमले कराए या आरोप लगते रहे आपके ऊपर कई बार? तो खुलेआम कहते हैं कि जो है हम्म
वो नहीं मान रहा था, अब इत्तेफाकन है नहीं मरा, बात अलग है।
अच्छा, हमले आपने करवाए थे।
क्यों नहीं कराएंगे?
तो ये सब कुछ कैसे आप डिफेंड कर लेते हैं कि हाँ ठीक है, हमने हमने करवाया, ठीक है, हम करवा रहे हैं?
भाई जाहिर सी बात है, आदमी हर पक्ष को अपना बचाव कानून भी कहता है, संविधान भी कहता है, अपना बचाव करने का हक सबको है। देखिए चंदपाल द्विवेदी इतना बड़ा बदमाश था, अगर ये उसकी हत्या न होती तो आज मैं यहाँ नहीं बैठा होता, होता यहाँ पर।
अब मुझे आइडिया नहीं।
नहीं नहीं, आपको आइडिया नहीं, लेकिन सबको आइडिया है भाई। दो में से एक मैन में दो तलवार थोड़ी रह जाती है, रहेगी तो एक है।
इसके बाद में आपके संग्राम सिंह जी से बहुत अच्छे संबंध हुए, जो राज्य सरकार मंत्री भी रहे।
देखिए हमारे व्यावसायिक रिश्ते बने, मैं ठेकेदारी करता
आप संग्राम सिंह जी के लिए काम करते थे कि पार्टनर थे?
न, मैं नौकर किसी का नहीं रहा हूँ। हम चाहे एक नए पैसे का की पार्टनरशिप हमारी रही हो, चाहे दो नए पैसे की रही हुई, हमारी पत्ती पड़ती थी उनके कामों में, और कुछ काम में हिस्सेदारी बराबर बराबर की भी हो जाती थी, कुछ में कम ज़्यादा हो जाती थी। वो ज़्यादा पैसे वाले थे, हमारा कम पैसा लगता था, उनका ज़्यादा पैसा लगता था, कम हो जाती थी। लेकिन हमने बताया शुरू से, बचपन से बताया कि हमें दोस्ती का बड़ा शौक था, तो हमारी जो फ्रेंड सर्किल थी, और मैंने अपने से कभी छोटे से दोस्ती भी नहीं की, हमारी दोस्ती हमेशा अपने से बड़े से ही हुई। तो हमारे काफ़ी बड़े बड़े लोग दोस्त रहे और जो हमारी ज़िंदगी में हमारे बहुत काम आए। और मैं लोगों को सलाह भी देता हूँ कि घर में भाई से ज़्यादा दोस्त काम आ जाता है।
अच्छा अच्छा, आपके बहुत अच्छे संबंध रहे संग्राम सिंह वर्मा जी से। उसके बाद में क्या होता है कि अभी जो इलेक्शन हुआ है उसमें उन्हीं का छोटा भाई आता है, आपके खिलाफ इलेक्शन लड़ता है, तो संबंध के बीच में राजनीति इतनी क्यों हावी हो जाती है कि आपके खिलाफ ही इलेक्शन लड़ना पड़ता है?
देखिए राजनीति में तो सगा भाई लड़ जाता है। संग्राम सिंह को उसी भाई ने रिटायर कर दिया, बीमार बना दिया कि अब ये चुनाव लड़ने लायक ही नहीं रह गए, इनकी ज़िंदगी कोई सहारा नहीं, आज भी जिंदा है। आज से सन बारह में मतलब जो है उनको रिटायर कर दिया था उन्होंने, आज चौबीस बारह साल हो गए हैं। तो देखिए ये राजनीति जो होती है ये एक बड़ी विचित्र चीज़ है। इसमें जब वो अपने भाई के नहीं हुए <laughs> तो हम तो दूर के थे।
तो कभी इलेक्शन लड़ने से पहले कभी बैठ के बात नहीं हुई कि भैया कोई रास्ता निकाला जाए?
नहीं, तुम्हारे पास बहुत पद हैं, तुम्हारे पास पैसा भी है, सब कुछ है, सारी चीज़ें हैं, तुम सब कुछ हासिल कर सकते हो। हमारे पास एक छोटी सी चेयरमैनी है, काहे छीन लेना चाहते हो? हमारे तुम्हारे पारिवारिक रिश्ते हैं। अब नहीं माने तो क्या कहा, क्या कोई कह, कहता है कुछ? कहने नहीं हम ही लड़ेंगे, हमने कहा लड़ जाओ भाई।
अच्छा, चुनाव अच्छा हुआ। आपका बीच में टिकट थोड़ा सा कंफर्म नहीं था, तो आप जो है मुस्लिम मोहल्लों में जाते थे, कहते थे कि आप लोग हमारा साथ दीजिएगा, लेकिन जैसे ही टिकट मिल जाता है आप बोल चाल होते हैं पूरे बदल जाते हैं।
नहीं नहीं, देखिए एक चीज़ मैं बता दूं, मैं हमेशा ये चाहता रहा कि मुसलमानों का विरोध हमारा न हो, लेकिन अब ये कहने में और कहने में नहीं, मैं इसे साबित भी कर सकता हूँ कि मुसलमानों ने मेरे पहला चुनाव जब मैं लड़ा था तो सब कहते हैं कि आपने खूब बिरयानी बांटी,
हाँ, बिरयानी तो आपने बंटवाई थी,
खूब बांटी, तब तो मैंने मुस्लिम को गाली नहीं दी, तब तो मैं मुस्लिम इलाके में अच्छे वोट माँगता था और गर्व के साथ कहता था कि मैं हिंदू वोट से नहीं, मैं मुसलमान वोट से जीत जाऊंगा। फिर हफीज भारती कैसे, नहीं नहीं, फिर हफीज भारती कैसे जीत गए, फिर हफीज भारती हमसे कैसे चुनाव जीत गए?
लेकिन कुछ दिन बाद आप कहने लगे मुझे मुसलमानों की ज़रूरत है।
जाहिर सी बात है कि जिन मुसलमानों को मैंने बिरयानी खिलाई, जिन मुसलमानों को मैंने गले लगाया, जिन मुसलमानों के साथ मैं गर्व के साथ कहता था कि मतलब जो है कि मैं इनके दम पर चुनाव जीत लूँगा, वो मुसलमान मुझको अपने इलाके से हरा करके हफीज भारती को चुनाव जिता देते हैं और उसके बाद मैं क्या कहूँगा? आप मेरे साथ बैठिए, मैं आपके साथ दोस्ती करूं और आप मेरे साथ गद्दारी कर जाइए, दांव कर दीजिए, आपको गद्दार मैं नहीं कहूँगा। क्यों नहीं कहूँगा?
लेकिन एक बात आप बताइए, आपने आरोप लगाए थे जब आप पहला इलेक्शन हारे थे चेयरमैनी का, तो आपने कहा था कि बेनी प्रसाद वर्मा ने आपको इलेक्शन हरवाया था, और आप एक तरह
देखिए, मैं चुनाव जीत, मैं चुनाव जीत गया था, मैं
तो जीत गए थे, तो फिर विश्वास तो होना चाहिए मुसलमानों के ऊपर।
भाई एक सौ तिरासी वोट से, लेकिन वो हिंदू वोट आया था। मैं आपको बता दूं, मैं हिंदू पोलिंग जीता था, मैं मुस्लिम पोलिंग नहीं जीता था। तो मैं हिंदू पोलिंग जीत करके आ रहा हूँ। जब हिंदू पोलिंग मैं जीत रहा हूँ और मुस्लिम पोलिंग हार रहा हूँ, वो तो बेनी प्रसाद वर्मा मुझको नहीं चाहते थे कि मैं चुनाव जीतूं, वो भी ड्यू टू संग्राम सिंह। जिला पंचायत में मैंने संग्राम सिंह की मदद की, मैं, मैंने इनकी गुंडागर्दी नहीं चलने दी बेनी प्रसाद की।
बेनी प्रसाद गुंडा थे क्या?
गुंडा बक्से बदलवा लेना, वोट कैप्चर कर लेना, और क्या होता है गुंडागर्दी, राजनीतिक गुंडागर्दी।
लोग उनको विकास पुरुष कहते हैं, आप गुंडा कहते
मैं राजनीतिक गुंडा कह रहा हूँ ना, मैं उनको वो गुंडा नहीं कह रहा हूँ। तो ब्लॉक प्रमुखी में वोट की पेटियां बदल के ब्लॉक प्रमुख बनाते थे, हर का मामला है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि वो नहीं चाहते थे और ये मैंने जिला पंचायत में नहीं चलने दिया। जिला पंचायत तभी तो हरदेव वोट की छीना झपटी में ही तो मर गए थे। वो वोट ही छीनने तो भेजा था, बेनी प्रसाद ने भेजा था ना, संग्राम सिंह ने थोड़ी भेजा था उनके घर पर वोट छीन लाओ।
जिसमें वो जी जी,
हर उसको किसने भेजा था विधायक को?
अब मुझे नहीं, आप बताइए।
बेनी ने, बेनी ने भेजा था ना। वो तो राकेश कर्रा के घर पर वोट था, उसको लेने गए थे ना। तो गुंडागर्दी किसकी थी? आप हमारे घर पे चढ़ के आइएगा तो आप गुंडे हुए कि हम अपना बचाव कर रहे हैं, हम गुंडे हुए। तो बेनी प्रसाद को तो मैं खुलेआम मैंने कहा था कि गुंडा है ये, राजनीतिक वोट छीन रहा है, और उसी में बेचारा वो हरदेव मारा गया।
तो कहने का तात्पर्य ये है कि वो चीज़ मैंने नहीं चलने दी बेनी की, इसीलिए तो कहता था कि अंतर्राष्ट्रीय हैं हम, तो इसीलिए मुझे जीतने नहीं दिया। वो जानता था मेरा प्रभाव हो जाएगा, तो मैं एक सौ तिरासी वोट से हारा नहीं था। आज भी लोग कहते हैं मैं हरवा दिया गया था, तो ये गुंडई नहीं हुई कि आपने डीएमएसपी को बैठाल करके मतलब हम चुनाव हरवा दिया, लाठीचार्ज करवा दिया जनता के ऊपर।
लाठी भी चार्ज कराए थे आपके ऊपर भी,
लाठीचार्ज हुई थी हमारे ऊपर क्या होती है, हम तो लाठी बहुत अच्छी चला लेते हैं।
अच्छा अच्छा, आप ये बताइए, आप चलिए आप इलेक्शन लड़े, कभी पुलिस फोर्स का जैसे कि आप बता रहे हैं आपके घर के ऊपर दबिश पड़ी, आपको भागना पड़ा, ऐसा भी कोई कंडीशन हुई कभी?
देखिए, मैं कभी भी दीवार कूद कर नहीं भागा,
सीधे भागे?
नहीं, भागा भी नहीं। पुलिस आती थी, मैं स्वागत करता था, चला आता था साथ में। कौन मैं डकैती डालता था जो मैं जानता था कि हमसे कबुलवाया जाएगा। अरे भाई सीधा सीधा मामला है, हमने किसी को मारा मरवाया तो मौके पे आ गए, पकड़ लिए, पर चलो भाई मुकदमा ही तो लगेगा ना मेरे ऊपर, मुकदमा ही तो लगेगा। तो मैं भाग के क्या करता? भाग भागता वो आदमी है जिसको ये डर होता है पुलिस थाने में ला जा कर अभी कबुलवाएगी दुनिया की तमाम चीज़ें। तो जाहिर सी बात असलाह मेरे पास तो रहता नहीं था, तो मैं तो हमेशा खाली हाथ पकड़ा गया। और जिनके पास असलहे होते थे, जैसे मैं पकड़ा जाता था भाग जाते थे, वो सारे हमको कहाँ मिलते। पुलिस अगर हमसे पूछती भी तो मैं कौन सा पता उनका बताता कि साले किस सड़क पे भाग के गए हैं। तो उनको न पकड़ा जाना था।
कभी ऐसा नहीं लगा जैसे आजकल इनकाउंटर का चल रहा, कभी ऐसा नहीं लगा कि इनकाउंटर हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी?
देखिए, ऐसा है कि जनता का साथ समर्थन हम हमेशा हमारे साथ रहा। तीन बार ऐसा हुआ
जब इनकाउंटर होने वाला था
कि पुलिस हमारा एनकाउंटर करना चाहती थी, लेकिन जनता के दबाव में और कुछ राजनीतिक हमारे संरक्षण भी था। यहाँ बाबू रामचंद्र भगत सिंह थे, सुरेंद्रनाथ अवस्थी पुत्तू भैया वगैरह थे, ये सब लोग थे जो मेरा खुल करके जनता, सुंदरलाल दीक्षित थे, ये सब सब पूरी मतलब कोई पार्टी एक नहीं थी, हर दल का नेता हमारा संरक्षण देता था। साथ में हमारे भाई वकील थे और मैं भी एलएलबी कर चुका था, तो मैं भी वकील हो चुका था। तो इतना सब दबाव प्रेशर बनने के बाद कोशिश की
तीन बार,
तीन बार की, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ी।
क्या दिमाग में चलता था कि लगता था कि अभी एक घंटे में जो है पुलिस इनकाउंटर कर देगी, तो फिर आपके दिमाग में उस समय क्या चलता था?
मैं जानता था नहीं मार पाएंगे ये, इतना आदमी भी बाहर खड़ा हुआ, ये क्या मारेंगे हमको। मेरा मनोबल हमेशा ज़्यादा रहता था, मैं कभी किसी से डरता वरता नहीं था।
ओम प्रकाश शुक्ला बबलू श्रीवास्तव से आपसे कैसे जान पहचान हुई? माफिया डॉन?
ये विश्वविद्यालय में मैं पढ़ता था। जाहिर सी बात है कि मैं एज ए छात्र नेता और एज ए दबंग छात्र नेता, मेरी ख्याति थी लखनऊ में और अच्छी ख्याति थी, आज भी मेरा नाम लिया जाता है। और ये बबलू कालविन तालकेदार में पढ़ता था, लखनऊ विश्वविद्यालय के गेट के सामने कालविन तालकेदार था। तो ये भी मतलब थोड़ा सा अपना अपने कॉलेज वाले से खुराफाती था, उठता बैठता था। तो ये कुछ लड़कों के साथ मेरे पास आ जाता था, छोटा था ये, तो ये कुछ लड़कों के साथ आ जाता था। हालांकि एक आध बार मौका ऐसा है, सुभाष मिश्रा मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि वो लड़का आईटी कॉलेज का था, वो लेकर के इसको आया तो हमने इससे पूछा कि इसको काहे लिए घूम रहे हो, छोटा सा लड़का है ये, मैं नहीं जानता था ये बबलू बबलू कौन है। तो उसने बताया कि नहीं भाई साहब बड़ा तेज़ लड़का है मारपीट वारपीट में। तो हमने कहा कितना तेज़ है लेकिन उसको बाहर करो, मैं इसको नहीं तो भगा देता था इसको मैं।
अच्छा, तो फिर कैसे इतना ज़्यादा संबंध अच्छा?
अब धीरे धीरे जब भाई जाहिर सी बात है कि हुनर जब उसका खिला और हमारी भी लड़ाइयाँ शुरू हुई, तो हमें भी जब आदमियों की ज़रूरत पड़ी तो फिर मैंने मुझको बुलाना पड़ गया।
तब आदमी बुला के लोगों के ऊपर अटैक कराते थे,
अच्छा, तो क्या <laughs> मैं तो लाला हूँ, <laughs> मैं क्या मारता किसी को।
इसीलिए आप कभी फंसे नहीं, दूसरे के कंधे के ऊपर बंदूक रख के चलाते रहे।
मैंने जब मारा ही नहीं तो मैं फंसता क्या भाई। मैं
अपराधियों को संरक्षण भी आप देते थे सुनने में?
अच्छा ये बताइए, जब हम आपसे काम लेंगे तो आपको संरक्षण नहीं देंगे,
अच्छा,
ज़रूरत पे मिलेगा कौन? जब मेरी दुश्मनी है।
बबलू को भी घर में रखते थे आप?
देखिए, मैंने कप्तान साहब से एक बार कहा था कि आप बदमाश क्यों पालते हो, तो मैंने एक बात ये मैंने कहा था, हमने कहा कि देखिए साहब, हमारे घर खानदान में तो कोई ऐसा है नहीं जो मर जाऊं तो बदला लेगा या जिसको मारने भेज दूं तो मार के आ जाएगा। तो जाहिर सी बात है ये बदमाश है तो मारेंगे, तो इनको नहीं पालेंगे तो हम किसको पालेंगे भाई? हम शरीफ आदमी का हमारे घर में काम क्या है? शरीफ आदमी रख के क्या करूंगा? जब तक लड़ाई चली, जब तक हमारी लड़ाई चली, मैं तो एलानिया कहता था मैं बदमाश पालता हूं, क्यों नहीं पालूंगा? उनमें बबलू भी थे, और बबलू का है बबलू जैसे 500 थे।
मतलब आप बबलू जैसे 500 लोगों को पाल चुके हैं कि पाल रहे हैं।
अब नहीं, अब क्या पालेंगे, अब सब समय ख़त्म हो गया।
अच्छा, एक आरोप और आपके ऊपर लगता है कि बबलू श्रीवास्तव का जितना पैसा है, जितनी प्रॉपर्टी है, सब आप मैनेज करते हैं।
देखिए, जो आदमी अपनी जवानी में मिल ओनर्स जहाँ पर थैले लेकर के स्ट्राइक के लिए खड़े होते थे कि नेताजी हड़ताल मत कराइए, समझौता करवा दीजिए और आप इतना ले लीजिए, और ट्रेड यूनियन का ये एक इतिहास भी है। उस जगह पर जो आदमी गवाही है इस बात की, आज भी कुछ लोग जिंदा होंगे, जो आदमी 4 आने का जीपीओ ऑफिस पे चना खा करके पूरा दिन काट लेता था। और मैंने बताया मेरे ऊपर एक भी आरोप ऐसा नहीं है।
तो मेरे पास इस तरह की कमाई न मैंने रखी और न मैंने की। आज मेरे पास सब कुछ जितना है सब मैं इनकम टैक्स पे ही हूँ। जितनी प्रॉपर्टी है मेरे पास एक नंबर की प्रॉपर्टी है, न मैंने कहीं एक इंच ज़मीन कब्जा की है, न मैं माफिया बना, न मेरा कोई मामला है और न मैंने किसी का पैसा लिया। बबलू को खर्चा दिया होगा मैंने, बबलू को खर्चा मैंने दिया होगा, खर्चा लिया नहीं होगा। और फिर वो छोटे पड़ते थे।
जी अच्छा, जब बीजेपी से आपको पहली बार टिकट मिला तो आप जब रैली करते थे तो आप जाते थे और कहते थे कि मुझे मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए।
बिल्कुल चलना ही चाहिए था, जब एक बार नहीं दिए तो दोबारा क्यों मांग लें?
वही मतलब दिमाग के अंदर वही चीज़ें चल रही थी।
वो, वो पुरानी चल रही थी कि जब नहीं दिए तो काहे मांगे तुम?
लेकिन जब इस बार बीजेपी से टिकट करने वाला था तो आप मुसलमानों के पास जाते थे, कहते थे भैया हमारा साथ दीजिए।
नहीं नहीं, मैंने कहा था कि एक एक मैसेज दे दो, अगर आप देना चाहो तो एक मैसेज दे दो। एक मैसेज दे सकते हो कि मतलब जो है, चूँकि हमारी पार्टी भी मुसलमानों को अल्पसंख्यक मोर्चा बना चुकी थी, तो हमारा भी दायित्व था कि मैं मुसलमानों को ऑफर देता कि मतलब जो है आप भाई अगर चाहो तो हमारे गले लगो, एक मैसेज चला जाएगा।
हम्म।
नहीं लगे तो बात फिर।
लेकिन जैसा ही टिकट मिले वैसे फिर आपने बोल दिया कि मस्जिदों को तोड़कर वाशरूम।
अच्छा, तो जब नहीं आ रहे हो तो क्या मतलब जो है हम कह रहे हैं आइए हमारे गले लग जाइए, आप कह रहे हो हम नहीं लगेंगे तो जाइए फिर अपना काम करिए जा करके। फिर तुम फिर हम आपकी तारीफ भी करते रहे हो, आप हमारे साथ धोखा भी करते रहे।
अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ थोड़ा सा है कि आप हमेशा मुस्लिमों के खिलाफ बोलते रहे, आपने बोला कि हम पानी बंद करा देंगे, उनका कोई काम नहीं करेंगे, लेकिन जैसे ही आप चेयरमैन बनते थे तो सब कुछ नॉर्मल तरीके से करते थे, किसी के साथ भेदभाव नहीं करते।
नहीं, पाइपलाइन मैं भी जानता हूँ, पढ़ा लिखा आदमी हूँ।
हम्म।
पाइपलाइन जब निकल रही है तो हिंदू मुसलमान के घर पे दो तो नहीं निकलेंगी।
तो फिर आप क्यों बोलते थे, सिर्फ राजनीति के लिए?
अरे भाई जाहिर सी बात है, दुनिया में आजकल यही चल रहा है।
हम्म।
आ, आज जो चल रहा है आज की तारीख में आप हमको ये बताइए, बड़े बड़े नेता बयान देते हैं पाकिस्तान चले जाएंगे मुसलमान, गुलाम कश्मीर तुम्हारे यहाँ मिल जाएगा, आतंक, अरे छोड़िए, आतंकवाद खत्म हो जाएगा।
नहीं।
ये धर्म युद्ध चल रहा है, ये धार्मिक लड़ाई है, धार्मिक उन्माद कभी खत्म होने जा रहा है? नहीं खत्म होने जा रहा है। हिंदू मुसलमान के बीच में, हमारे आपके बीच में रोटी की का साझा हो सकता है, हमारी आपकी थाली एक हो सकती है, लेकिन जहाँ पर धार्मिक बात आ जाएगी, जहाँ पर अल्लाह और ईश्वर की बात आ जाएगी, तो अल्लाह में ईश्वर का मिश्रण हम आप नहीं करा सकते हैं। रोटी एक में खा सकते हैं, अल्लाह ईश्वर नहीं मिलेगा। तो जब तक ये धार्मिक लड़ाई है, हमारे आपके बीच में मतभेद है, तब तक हमारा उस जगह पे तालमेल नहीं होगा जा करके, उस जगह पर तालमेल नहीं होगा। ये मैं, मैं देखिए पढ़ा लिखा बौद्धिक आदमी हूँ, मैं इस बात को अच्छी तरह जानता हूँ।
जी जी।
जो ये कहता है बिल्कुल गलत कहता है, बिल्कुल गलत कहता है।
हाँ, आप बाकी सारे तालमेल कर लीजिए, बाकी सब दोस्ती कर लीजिए आप, लेकिन आप कहिए मुसलमान मंदिर में आके पूजा करेगा और हम जाके मस्जिद में नमाज पढ़ेंगे, हो जाएगा ये?
जी। नहीं नहीं।
फिर बात खत्म हो जाती।
अच्छा, आप जैसे कि बड़े नेता रहे हैं, बीजेपी में रहे हैं, इससे पहले भी आप राजनीति करते रहे हैं। रामनगर में एक बार आप विधायकी का चुनाव लड़े थे, निर्दलीय लड़े थे किसी पार्टी?
जी, निर्दलीय लड़े थे।
कितने वोट मिले थे आपको उधर?
हमें करीब साढ़े पाँच छः हज़ार वोट मिला था
अच्छा, कब लड़ा था आपने चुनाव?
ये पचासी में।
अच्छा, बहुत पहले की बात है।
हाँ, बहुत पहले की बात है, सन पचासी में लड़े थे। लेकिन एक चीज़ ये भी है कि अभी फरीद महफूज किदवई हैं इत्तिफाकन, हम चुनाव पूरा नहीं लड़े थे।
हम्म। अच्छा।
चार या पाँच दिन पहले गजेंद्र सिंह चुनाव लड़ रहे थे और गजेंद्र सिंह काफ़ी मशहूर आदमी थे, मशहूर मैं भी था, लेकिन लोगों ने समझाया और थोड़ा हमारी इनकी कहासुनी हो गई थी गजेंद्र सिंह की, मैं इन्हीं को हराना चाहता था।
जी।
तो वहाँ के जो हुकुम सिंह अर्री और ये अवस्थी जी एक थे, मतलब जो है कई लोग, कमर मियाँ थे, तो इन लोगों ने हमसे कहा रंजीत एक चीज़ है कि अगर तुम दोनों लड़ते रहे तो गजेंद्र फिर जीत जाएंगे। तो जाहिर सी बात है वो पार्टी से थे, मैं निर्दलीय था, तो हमने अपने को चार दिन पहले विड्रा कर लिया था। और विड्रा कर किया ऐसे वैसे नहीं था। देखिए मैं बड़ा सच्चा आदमी हूँ। एक जनसभा थी रानी बाजार की, और वो जनसभा का डायलॉग आज भी लोगों को याद है, रामनगर में जाकर के पूछ लीजिए कि फरीद को मैंने अपने मंच से कहा था कि यदि, और बड़ी जनसभा थी, हमारे नाम पर पब्लिक इकट्ठा होती थी, तो उस जनसभा में मैंने कहा था कि अगर गुंडे बदमाश को वोट देना चाहते हो तो मैं गजेंद्र सिंह से बड़ा गुंडा हूँ, ये स्थानीय गुंडा है, मैं इंटरनेशनल गुंडा हूँ, तो आप मुझको वोट दीजिए। और अगर शरीफ आदमी को देना चाहते हो तो फरीद महफूज को चुन चुन लीजिए, आप इनको दे दीजिए। तो जाहिर सी बात है जब मैं खुद ही अपना वोट नहीं मांग रहा हूँ, फरीद का मैंने वोट मांग लिया तो मुझको साढ़े पाँच हज़ार वोट भी मिल गया, बहुत मिल गया ये, और फरीद जीत गए।
अच्छा, आप वहाँ पर भी मतलब जिससे दुश्मनी होती है जल्दी आप भूलते नहीं हैं। आप वहाँ पर गए दुश्मनी के चक्कर में, आप वहाँ पर इलेक्शन लड़े। बेनी प्रसाद ने जब आपको इलेक्शन हरवाया, जैसा कि आप बता रहे हैं, उनसे दुश्मनी हो गई तो आप जब फैजाबाद से वो इलेक्शन लड़ रहे थे तो आपने कुछ पोस्टर बंटवाए थे, क्या था वो पोस्टर में?
<laughs> देखिए ऐसा है कि बुद्धिमान आदमी बहुत चीज़ें ऐसी कर लेता है जो लग भी जाती हैं और नहीं भी लगती हैं, और कानूनन बच भी जाती।
क्या था पोस्टर में बताइए तो थोड़ा हमारे।
पोस्टर में ये था कि हमने एक वो दिया था एडवर्टीजमेंट, खो गया है मेरा बंदर।
बंदर कौन था उसमें?
बंदर बंदर होता है जो खो गया है मेरा बंदर, जिसके अयोध्या के आसपास मिलने की संभावना है और स्त्रियों पर बड़ा मेहरबान है।
ये सब करके दे दिया था और बंदर के टाई लगा दी थी। <laughs> तो वो जो है
अच्छा, आपने कहा रोस्ट कर दिया उनको।
<laughs> वो बंदर अपने वो उसी बंदर में उलझ गए, अपना चुनाव ही भूल गए कैसा हो।
अच्छा दादा, आप जो है सुनने में आता है कि आप बहुत अवसरवादी नेता हैं। एक समय जब प्रियंका रावत इलेक्शन जीतती हैं तो आप उनको बहन बना लेते हैं, उसके बाद में जब उपेंद्र रावत इलेक्शन सांसदी का जीतते हैं बाराबंकी से तो आप उनको भाई बना लेते हैं। आजकल सुनने में आ रहा है कि तनुज पुनिया को अपना बेटा बनाकर घूम रहे हैं, तो इसमें कितनी सच्चाई है?
नहीं नहीं नहीं, देखिए, दो, ये तीनों चीज़ें गलत हैं। मैंने प्रियंका को बहन बनाया, लेकिन हमारे उनके बीच में मतभेद का कारण ये नहीं है जो लोग नहीं। हमारी पत्नी बीमार थी, उनका घर सारा के पास में था, मेरे राखी बांधती थी, एक बार मेरी पत्नी को देखने के लिए नहीं आई। उसके बाद कोरोना आता है, कोरोना आ जाता है, एक एक तो मेरे अंदर वो क्षोभ था, दूसरे कोरोना आया और रक्षाबंधन कोरोना में पड़ गया। तो मान लिया अब उस समय तुम राखी नहीं बांध सकती थी, लेकिन रक्षाबंधन के होने के नाते राखी भेज तो सकती थी, आपने मुझको राखी नहीं भेजी। ये किसकी गलती है? ये प्रियंका गलती नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद आपने धीरे धीरे मुझसे खुद दूरी बनाई, दूरी वो बनाई वो आप भी जानते हैं। यहाँ पे दरअसल राजनीतिक स्तर पर, निचले स्तर पर पार्टी में दो गुट हैं। जिस गुट ने हमारा अभी विरोध किया चेयरमैनी में, क्या आप जानते हैं मैं समाजवादी से हार गया हूँ? नहीं, मैं यहाँ पर उस दूसरे गुट से हारा हूँ जो प्रियंका के करीब था, और मुझे नाम लेने में कोई संकोच नहीं। यही संतोष सिंह, यही पंकी गुप्ता, यही अन्य लोग जो प्रियंका के करीब थे, ये समझती थी कि ये ज़्यादा ताकतवर हैं, तो ये उनके चक्कर में हमको इन्होंने इग्नोर कर दिया, दूरी बन गई। अब जब दूरी बन गई और उपेंद्र रावत को टिकट मिल गया, इनका टिकट कट गया, तो जाहिर सी बात उपेंद्र सांसद हो गए। अब उपेंद्र सांसद हो गए, हमारी बहन से हमारा बोलचाल नहीं, और उपेंद्र रावत इसलिए विश्वास नहीं कर रहे थे कि मतलब जो है कि हमारे प्रियंका के बड़े अच्छे संबंध हैं। तो जब अब मैं क्या साबित करता, मेरे पास रास्ता क्या था? मैं अगर उपेंद्र के साथ खुल करके न खड़ा होता, न खुलता, तो उपेंद्र मेरे ऊपर विश्वास करते हुए मेरी चेयरमैन ही थी।
तो इसीलिए आपने प्रियंका को उल्टा सीधा बोलना शुरू
नहीं नहीं, उल्टा सीधा मैंने एक शब्द नहीं बोला। एक शब्द आप लाइए, एक शब्द लाइए जब मैंने प्रियंका को कोई बात कही हो। और प्रियंका के लिए मैं लड़ गया, अगर प्रियंका के लिए आज भी मैं बहन मानता हूँ, आज भी प्रियंका के लिए कोई बुरा कह के दिखा दे मुझको, वो बात अलग है। देखिए, रिश्ते हमारे हो सकता है कि कभी बने सुधरे न बने, वो मर जाए हम मर जाएं, लेकिन आ, मैंने विश्वासघात नहीं किया उनके साथ में, मैंने धोखा नहीं दिया।
उन्होंने धोखा दिया। क्यों नहीं राखी भेजी तुमने हमको?
वो तो कहते हैं कि आपने धोखा दिया।
वो राखी हमको भेजनी थी ना।
एक दिन एक दिन दोनों लोग को मिलाते हैं।
नहीं नहीं, राखी हमको भेजनी थी ना उनको, हम भेजते, वो राखी बांध लेती हैं अपने, हमको भेजना चाहिए था ना।
जी जी।
और रह गई तनुज पुनिया की बात, तो तनुज पुनिया आप ये बताइए, यहाँ पर राजरानी चुनाव लड़ी थी, आज की भी यही बात है। मैंने अभी मतलब हमारे प्रभारी अवनीश आए थे, मैंने कहा, हमने कहा इस चुनाव में मुझको पूछा नहीं गया, किसने नहीं पूछा? पार्टी ने नहीं पूछा, बीजेपी ने नहीं मुझको पूछा, बीजेपी ने मुझको बीमार बना लिया, बीजेपी ने मुझको बूढ़ा बना दिया कि बूढ़े आदमी हैं, निकल नहीं सकते हैं। अब वो भी यही कारण था, यही कारण था राजरानी ने उस दल को, उस उन लोगों को ज़्यादा सशक्त समझा, वो समझते थे ये चुनाव जिता करके ले आ रहे थे, ले आएंगे। अभी रंजीत बहादुर की ताकत को जिले में कोई जानता नहीं है। रंजीत बहादुर जनाधार वाले नेता हैं। आज की तारीख में इधर से उधर करने में मुझको दो मिनट लगते हैं। राजनीतिक स्तर पर जनता का समर्थन है हमारे पास।
लेकिन फिर लेकिन फिर आप क्यों इलेक्शन नहीं जीत पाए? अगर आप एक से दो मिनट में सब कुछ कर
मैं, मैं इलेक्शन अपने से हारा हूं, मैं समाजवादी से नहीं हारा हूं। मैं बता रहा हूं कि बीजेपी के लोगों ने मेरे, मेरे खिलाफ प्रचार किया था। काम का प्रचार था कि विकास नहीं किया इन्होंने, काम नहीं किया, इसका प्रचार था। मेरे खिलाफ प्रचार ये था कि रंजीत बहादुर पार्टी में किसी की इज्जत नहीं करते हैं, घमंडी हैं, पार्टी को गाली देते हैं, संघ वाले कह रहे थे मेरे किसी कार्यक्रम में नहीं आते हैं, मेरी सुनते नहीं हैं। बीजेपी का ये निगेटिव प्रचार, किसी की मिट्टी में नहीं जाते हैं, किसी की शादी में नहीं जाते हैं, घर से नहीं निकलते हैं, मेरे खिलाफ ये प्रचार हो रहे थे। मेरे खिलाफ इस बात का प्रचार नहीं हुआ। जो बात मैं कह रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से जनता के बीच में जाएगा। आप ये जो मैं कह रहा हूँ इसको तस्दीक करिएगा। मेरे खिलाफ इस बात का प्रचार नहीं हो रहा था। रंजीत बहादुर ने अपनी दस साल की चेयरमैनी में कोई काम नहीं किया है और जो काम मैंने किया था वो आज तक चल रहा है। अभी अमृत योजना, अभी अमृत योजना के एक सौ सत्तर करोड़ रुपया किसके प्रयास से आया है? किसके प्रयास से आया है? मेरी चिट्ठियां थी। आज ये बाराबंकी विकास प्राधिकरण बढ़ने जा रहा है, इसकी मांग किसने की थी? रंजीत बहादुर ने की थी। आज जो कुछ आप देख रहे हो किसका बनाया? आज सुरेंद्र का बनाया हो, क्या क्या दिखाई पड़ रहा है आपको? एक चीज बताइए, एक काम बता दीजिए। तो मैं काम से नहीं हारा, मैं हारा अपनी पार्टी के दुष्प्रचार से। और कहने में मुझको संकोच नहीं है कि इन लोगों ने जाकर के सुरेंद्र को वोट दिया है, जाकर के हमारे निगेटिव जाकर के वोट दिया। अब मैं कैसे नहीं चुनाव हार जाता?
कैसे नहीं चुनाव हार जाता?
विश्वास विश्वासघात हुआ आपके साथ में।
पार्टी ने किया।
पार्टी ने नहीं किया, पार्टी के लोगों ने जो कार्यकर्ता
अरे पार्टी मतलब जब पार्टी संभालना चाहती संभाल लेती। भाई पार्टी के बड़े अगर संभालना चाहते,
आप आप ये आरोप लगा रहे हैं कि आपको पार्टी चुनाव जिताना ही नहीं चाहती थी।
आधी चाहती थी, आधी नहीं चाहती थी। प्रियंका गुट नहीं चाहता था, उपेंद्र गुट चाहता था।
तो जब इतनी दिक्कत थी कि आपको लग रहा था कि ये सारी चीज़ें हो रही तो आप प्रियंका जी के पास जाते, एक बार बैठ के बात कर लेते कि भाई देखिए जो चीज़ें गड़बड़ हो रही हैं उनको आप ख़त्म करते हैं।
हम्म। देखिए, भिक्षा दान नहीं लेता हूँ। बहादुर आदमी था, बहादुरी से जीता हूँ।
अपने बहन के पास में जाके भिक्षा लेने से क्या?
भेज भिक्षा नहीं है, हाथ नहीं फैलाता हूँ, बहन हो चाहे कोई हो, भिक्षा दान नहीं लेता हूँ।
जी।
हार से हमारे ऊपर फर्क क्या पड़ गया?
आप हमेशा विवादित बयान क्यों देते रहते हैं? मतलब कभी मुसलमानों के खिलाफ कुछ बोल देते हैं, मतलब ऐसे बयान क्यों देते हैं जिसकी वजह से आप लाइमलाइट में रहना चाहते हैं?
देखिए, लोग नहीं समझते या मैं समझा नहीं पाता हूँ। जब मैंने बता दिया कि हमारे और अन्य समुदाय के बीच में आज एक मेरा बयान सोशल मीडिया में चल रहा है, जिस पे मैंने ईसाइयत पर, मिशनरी के खिलाफ भी बयान मैंने दिया, आज ही कल दिया है, कल ही बयान मैंने दिया है कि मिशनरी अपने पैर फैला रही गांव-गांव में और आज मुसलमानों से ज़्यादा घातक ये बनती चली जा रही है। तो अगर ये कहा जाए कि मैं खाली मुसलमानों के लिए बोलता हूँ तो, तो आरोप गलत हो गया। देखिए, जब धार्मिक बात आती है तो मैं ये भी बोलता हूँ कि हम अपने ही धर्म गुरुओं के लिए कह देते हैं, अपनी पार्टी के नेताओं के लिए कह रहे हैं, कह देते हैं कि आप जो हमारे धर्म की परिभाषा है, जो हमारा धर्म है, हम क्यों श्रेष्ठ हैं, इसे आप समझाने में कामयाब नहीं हो पा रहे हैं। इसलिए हमारे यहाँ जो हमारे धर्म के लोग हैं, हिंदू धर्म के लोग हैं, ये आपसे अलग होते जा रहे हैं, ईसाई बनते चले जा रहे हैं, मुसलमान से कम ज़्यादा अब ईसाई बन रहे हैं। पहली बात तो आपके आपके चैनल के माध्यम से मैं जो धर्म की सही सीधी परिभाषा है और सब पर लागू होती है, वो हर धर्म पर लागू हो जाएगी जाकर के। मैं अपने ही धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ। हमारे यहाँ श्रीमद् भगवत गीता हमारा धार्मिक सबसे बड़ा ग्रंथ है, ईश्वर के वचन माने जाते हैं। तीसरे अध्याय का पैंतालीसवां श्लोक क्या कहता है कि स्वधर्म, और स्वधर्म क्या हुआ? जो प्राकृतिक रूप से प्रकृति प्रदत्त है, स्वभाव से, हमारे स्वभाव से जो हमको मिला है वो हमारा स्वधर्म हुआ। और इसको शास्त्र विधि से, इसको शास्त्र विधि से इसका संस्कारित किया गया। अब देखिए जरा सा सब पर आइएगा। स्वभावगत क्या है? स्वभावगत ये है कि हमारा दो पैरों पर खड़ा होना, ये हमारा स्वभाव है। चौपाए का चार पैरों पर खड़ा होना। हमारे आप दांत देख रहे हैं, नरभक्षी के दांत आपने देखे, उसके चार दांत नुकीले होते हैं। हर नरभक्षी के आप देख लीजिए, चार दांत नुकीले होंगे। हमारे सामान बकरी के समान है, हाथी के अंदर है, खाने वाले लटका दिए भगवान ने, इसलिए वो शाकाहारी है। तो हम स्वभावगत दूसरा क्या आया, शाकाहारी हुए, शेर मांसाहारी हुआ। तो हम स्वभावगत शाकाहारी हुए, स्वभावगत हम दो पैरों पर चलने वाले हुए, स्वभावगत हमारे अंदर भगवान ने बुद्धि दी, हम सोचने समझने बोलने वाले हुए। अब शास्त्रविद से संस्कारित क्या हुआ? अब शास्त्रविद जो तुम्हारी है, कुरान है, तो कुरान ने संस्कारित संस्कारित उनको किया, उनका खतना कराया, उनका नामकरण अपने उस हिसाब से किया, उनकी भाषा उस हिसाब से हो गई, उनकी नमाज, उनकी पूजा पद्धति जो कुछ हुई उनकी अपने हिसाब से हो गई। हमारे जो संस्कार, हम शास्त्रविद से जो संस्कारित हुए, हमारी अपने हिसाब से आ गई, हमारा हमारा नाम दूसरा हो गया, हमारी पूजा पद्धति दूसरी हो गई। अब ये जो शास्त्र विधि है, ये ईसाइयों में अलग है, वहाबियों में अलग है, सब में अलग अलग हो जाती है। तो ये हो गई शास्त्र विधि से संस्कारित। तो अब क्या शब्द आया? प्रा, प्राकृतिक स्वभाव और शास्त्र विधि। अब इनसे जो तैयार हुआ वो हमारा क्या हुआ? वो स्वधर्म हुआ। और श्रीमद् भगवत गीता में अठारहवें अध्याय में फिर सैतालीसवां और अड़तालीसवां श्लोक आता है कि अपना धर्म, ये केवल मेरे लिए नहीं है, किसी को भी अपना धर्म त्यागना नहीं चाहिए, किसी को भी अपना धर्म नहीं त्यागना चाहिए। यहाँ तक लिखा हुआ है कि स्वधर्मे निधनम श्रेया, स्वधर्मे निधनम श्रेया, अपने धर्म में मर जाना भी अच्छा है, पर धर्मे भयावह। दूसरा का धर्म अच्छा नहीं, भयानक है, भले ही वो भले ही वो आचरण में कितना अच्छा हो।
मुस्लिम धर्म आचरण में अच्छा हो सकता है, उनको हमारा धर्माचरण में अच्छा लग सकता है, ईसाइयत आचरण में अच्छी, लेकिन अपने धर्म को त्याग नहीं करना चाहिए। ये हमारी श्रीमद् भगवत गीता का संदेश है। आज दुनिया के कानून बनाते चले जा रहे हो, धर्मांतरण है, ये है, फलाना है, धमाका है, कानूनन अपराध है, ये सब अपराध है। आप अपने श्रीमद् भगवत गीता के तीन श्लोकों का विश्लेषण नहीं कर पाते हो कि अपने धर्म का त्याग मत करिए। ये तो मुसलमानों पर भी लागू हो गया। आप अपने धर्म का त्याग मत करिए, मैं अपने धर्म का त्याग नहीं करता हूँ। ईसाई अपने धर्म का त्याग नहीं करे, धार्मिक झगड़ा झगड़ा विवाद खत्म हो जाता है।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि आप सच बोलते हैं उसको लोग कंट्रोवर्सी समझ लेते हैं, समझ नहीं पाते हैं, लोग समझदार नहीं।
अब ये अगर सच ना हो तो आप बता दीजिए। ये संदेश जो मैं दे रहा हूं आपके चैनल के माध्यम से,
नहीं, मैं मैं तो समझ रहा हूँ, जो लोग सुनते हैं।
तो जो लोग ना समझें तो मैं क्या करूं? मेरा काम है समझाना। आप आप अपने बच्चे को समझाते हो कि बेटा पढ़ो लिखो डॉक्टर बन जाओ, और बेटा पढ़ लिख करके आवारा बन जाता है, चोर बन जाता है, तो आप क्या करोगे?
हाँ, ये बात
क्या करिएगा आप? तो मैं भी ये कह रहा हूं कि भाई ठीक है, आप अपने को संभालिए, अपने को देखिए ना, दूसरे को क्यों देखते हो? दूसरे से क्या? और फिर मैंने दूसरे के, हमारे धर्म ग्रंथों में दूसरे की बुराई लिखी कहाँ पे, अब बता दीजिए हमको।
नहीं, वो तो नहीं लिखी हुई है।
तो फिर और ना ना इस्लाम में भी ये नहीं लिखा हुआ है। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ, जब धार्मिक बात आ जाती है तो मैं कहता हूँ, वो भी ये कहते हैं कि भाई आप अल्लाह को मानिए, रसूल को मानिए, और जो उनको ना मानिए वो कुफ्र करने वाले हैं, इनकार करने वाले हैं, आप उनसे दोस्ती वोस्ती मत रखिए। तो भाई जाहिर से वो अपनी मानते हैं, हम अपनी मानते हैं, और यही हमारे धर्म में लिखा हुआ है, तो फिर बुराई कहाँ पे आ गई?
अच्छा, जैसे कि आपने बताया कि इतने सालों से बहुत सारा आपराधिक जीवन आपका रहा है, मतलब कहीं ना कहीं जुड़ाव रहा है, तो कहीं आपको लगता तो नहीं कि बहुत सारे पाप या पुण्य जो भी हैं आपने किए हों और लास्ट में आपने सोचा कि एक मंदिर खोल लेते हैं, बाबा बन जाते हैं तो वो सारे पाप धुल जाएंगे आपके?
देखिए, मैंने आपसे पहले ही कहा कि वो पाप नहीं है। पहले पाप पाप को आप समझिए। पाप मैंने अपने निजी स्वार्थ के लिए किसी गरीब को प्रताड़ित किया हो, वो तो पाप हुआ। हमने पहले ही कहा कि जे मैं मारा ते मैं मारे। अब ये तो भाई युद्ध का नियम है, मरना कोई नहीं चाहता है। तो मैंने पाप कहाँ से किया? मैं पापी हूं ही नहीं, ना पाप का अपराध बोध है मेरे अंदर, मैं अपराधी नहीं हूं।
अपराध बोध अगर मेरे ऊपर होता तो मैं इतना चिल्लाता नहीं। देखिए, ये मेरा पुण्य है। अगर मेरे पाप होते तो बच्चे बिगड़ गए होते। ये मेरा पुण्य फल है कि मेरे बच्चों पर मेरे किसी जो भी मैंने किया, अब उसको गलत सही मैं नहीं कहूँगा, परिभाषित नहीं करूँगा।
अभी आप करे थे बिल्कुल सही किया आपने, गलत नहीं किया।
नहीं नहीं, हम एक बात, अब आप कह रहे हैं कि मैंने, आपने अपराध किया तो हमारे आपके बीच में जो मतभेद है उसको देखिए, उसको मैं दूर नहीं कर सकता हूँ। आप कहेंगे हमने अपराध किया, हम कहेंगे नहीं किया, लेकिन फिर भी आपके कथनानुसार भी हमारे नहीं, हमारे बच्चों पर इसका कोई प्रभाव, हमारे किसी जीवन का, हमारी किसी दुश्मनी का, हमारी किसी लड़ाई का कि कोई भी प्रभाव हमारे बच्चों पर नहीं आया। मेरा पुण्य फल है। आज मेरे बच्चों के लिए कोई, कोई एक शब्द, एक शब्द नहीं कह सकता है कि रंजीत बहादुर के लड़के इस जगह पर बिगड़े हुए हैं। ना उनके अंदर कोई जो दुनियावी ऐब होते हैं वो भी नहीं।
लास्ट में बताइए, बाराबंकी के जो दर्शक हैं देख रहे हैं, आने वाले समय के अंदर आप क्या करेंगे? और आपने एक मंदिर खोला है, वहाँ पर क्या चीज़ें होती हैं जिससे जनता जो है, जो धार्मिक लोग हैं, आपसे जुड़ सके?
देखिए, मैंने आपको पहले तो मैंने बताया कि मैं अपने धर्म की सही परिभाषा जो मैंने अभी आपको बताई, इसका मैं व्यापक स्तर पर प्रचार प्रसार करूंगा। और मैं धर्म और राष्ट्र के प्रति, पार्टी के लिए नहीं मैं कह रहा हूँ, राष्ट्र के प्रति आस्था रखने वालों का एक अच्छा संगठन तैयार करना चाहता हूँ, जिसकी मैंने घोषणा भी कर रखी है और दो अक्टूबर से उसकी मैं शुरुआत भी करने जा रहा हूँ। घोषणा मैंने क्या की है, एक परिवार एक जन, यानी एक परिवार से एक सदस्य और मुट्ठी भर अन्न। मुट्ठी भर अन्न इसलिए कि अन्न की सौगंध हमारे यहाँ सबसे बड़ी सौगंध होती है। तो मैं वो एक मुट्ठी अन्न लेकर के सौगंध खिला करके राष्ट्र समर्पित व्यक्ति मैं लूँगा और ये संगठन मैं अपने लिए तैयार कर रहा हूँ जो शुद्ध रूप से, धार्मिक रूप से प्रशिक्षित होगा। शारीरिक रूप से नहीं करूँगा, मानसिक रूप से करूँगा। मानसिक रूप से प्रशिक्षित करूंगा जो जा करके अपने धर्म की सही जानकारी और अन्य धर्मों की भी सही जानकारी, इसीलिए मैंने व्यासपीठ की स्थापना की, अन्य धर्मों की भी सही जानकारी जनता तक पहुंचा सके। इसी से इसी से ये जो धार्मिक उन्माद है, ये जब समझ पैदा होगी, आज आप भी जानते हैं और दुनिया भी जानती है कि जाहिलियत ही सबसे बड़ा कारण है।
जाहिलियत वो चाहे जिसके अंदर हो, चाहे हिंदुओं के अंदर हो, चाहे मुसलमानों के अंदर हो, चाहे ईसाई हो, ये सबसे बड़ा कारण है कि धर्म की जानकारी का न होना। और जिस दिन हम धर्म की जानकारी देने में कामयाब हो जाएंगे, उस दिन ये धार्मिक उन्माद कम पड़ जाएगा। ये मेरे जीवन का, शेष जीवन का लक्ष्य है।
चलिए, बहुत बहुत आपको हार्दिक शुभकामनाएं और हमारा साथ रहेगा, विश्वास रहेगा कि आप जो भी भविष्य में करना चाहते हैं करें, देश के लिए करें, धर्म के लिए करें, जो लोग हमारा समाज है उसके लिए कुछ अच्छा करें, जिससे समाज का भी कुछ हित सके, देश का भी कुछ हित हो सके। हमने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पूछे जो कंट्रोवर्शियल थे, आपने सबका बहुत ही अच्छे तरीके से जवाब दिया। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप किसी बाराबंकी की पर्सनालिटी का इंटरव्यू चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो हम कोशिश करेंगे कि उनसे संपर्क करें और आपके लिए लेकर आए उनका इंटरव्यू। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करिएगा। हम आपसे मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।